ले जनाब, इस लेक्चर में जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ ना, that is related to prompt engineering, और वो आज ही आपने ये काम करके फिर सोना है। चार या पांच वेबसाइट बताने वाला हूँ जहाँ पे आपने अपनी आईडीज़ बनानी है। तैयार हैं? नहीं भी तैयार तो सुन लो। ये जी आगे हम, ये स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही होगी, इस स्क्रीन के ऊपर आपने जाना है। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे लिखना है पहला काम परप्लेक्सिटी। परप्लेक्सिटी पे जाना है आपने, और ये वेबसाइट पे जाके आपने अपनी आईडी बना लेनी है, ठीक है, परप्लेक्सिटी डॉट ए आई पे जाके। सही हो गया, perplexity dot A I. Second आपने क्या करना है, आपने जाना है क्लाउड AI, यहाँ पे जाके अपनी आपने आईडी बना लेनी है। और यूजुअली ये क्लाउड AI जो है ये यूएस के अंदर चलता है, यूके के अंदर चलता है, पाकिस्तान के अंदर नहीं चलता। तो आपने ओपरा ब्राउज़र से वीपीएन इसका इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है, ओपरा ब्राउज़र से। पहला हो गया परप्लेक्सिटी डॉट ए आई, दूसरा क्लाउड डॉट ए आई, तीसरा बड़ा फेमस है, आपको सभी को पता है, जिसका नाम है चैट जी पी टी, यानी कि ओपन AI. तो आपने चैट जी पी टी की जो आईडी है वो भी बना लेनी है। ये तीन आईडीज़ होंगी क्योंकि फ्री में आप यूटिलाइज़ करेंगे the power of GPT और जीपीटी एल्गोरिथम, जहाँ पे प्रॉम्प्टिंग हम लिखेंगे। हमारे पास परप्लेक्सिटी है, क्लाउड है, चैट जीपीटी हो गया। फिर हमने एक चौथी वेबसाइट है जहाँ पे अपनी आईडी बनानी है, that is Poe dot com. यहाँ पे क्यों बनानी है, क्योंकि इसके अंदर सारे के सारे GPT algorithms free of cost आपको अवेलेबल होते हैं with some of the limitations जो हम यूज़ करने वाले हैं। बाय the way limitation से मुराद ये नहीं कि आप उसकी पावर को यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे, you can utilise that. तो पहली होगी परप्लेक्सिटी, दूसरी Claude AI, third one is chat GPT and the fourth one is Poe dot com, ठीक है। फिर आपने एक और Bing AI, Bing AI chat के ऊपर भी अपनी अकाउंट बनानी, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट का अगर आपका अकाउंट है सो that's enough, आप इसको यहाँ पे यूटिलाइज़ कर सकते हैं बिंग AI को। या मैं इसका एक और आपको मशवरा दूंगा, आप क्या करें, माइक्रोसॉफ्ट एज जो आपके पास होता है ना, एज ब्राउज़र, उसको इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है, एज ब्राउज़र को। तो हम इसको यूटिलाइज़ करेंगे एज ब्राउज़र को for Bing AI chat. And then the next one would be आपका गूगल का बार्ड, हम इसको यूटिलाइज़ करेंगे। तो ये कुछ हमारे पास लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स हैं जिनके बारे में हम पढ़ने भी वाले हैं एनएलपी के अंदर। आपने इनकी आईडीज़ बना लेनी है, ये मैं दोबारा बता देता हूँ। आपने परप्लेक्सिटी डॉट ए आई, क्लाउड यानी कि एंथ्रोपिक जो वेबसाइट है क्लाउड AI उसकी आईडी, चैट जीपीटी की आईडी, पोई की ID, then Edge browser download कर लेना जो आपके पास ऑब्वियसली होता भी है, ये नीचे पड़ा हुआ है एज ब्राउज़र, आपने इसको इंस्टॉल कर लेना है। Then आपने बार्ड की आईडी जो गूगल की होती है वो आपके चल जाएगी। तो हम ये दो तीन चार पाँच छः जो हमारे पास लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स हैं इस वक्त के, उन्हें यूटिलाइज़ करेंगे। एक और है जिसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, लेमा टू।
परप्लेक्सिटी में अगर लिखूं तो परप्लेक्सिटी लैब्स के ऊपर अब जब आप जाएंगे तो हम यहाँ से लेमा टू के मॉडल को यूटिलाइज़ करेंगे, which we are going to use when we will have the IDs for these few algorithms, ठीक है। तो यहाँ से हम लेमा टू को यूटिलाइज़ कर लेंगे। यहाँ तक क्लियर होगी आपको बात। एक काम आपने और करना है, जो इम्पोर्टेंट आईडी है वो आपने hugging face dot com, hugging face dot com है या AI है, खैर dot co, hugging face dot co के ऊपर जाके आपने इसकी भी एक आईडी बनानी है, ठीक है। तो ये आईडीज़ आपको बड़ा हेल्पफुल साबित होने वाली हैं to learn the programming from this course. Prompt engineering आपको सीखने को मिलेगी और बहुत ज़्यादा और भी चीज़ें। तो यहाँ तक आपने ये चीज़ें देखनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। ये आठ की आठ चीज़ें जो हैं जब आप इनको सीख रहे होंगे आपको फिर पता चलेगा कि इसकी पावर कितनी स्ट्रांग है और prompt engineering के अंदर ये कितना ज़्यादा हमें हेल्प आउट करने वाली है। तो आप में से कितने लोग हैं जिनमें, जिनके पास इनमें से कुछ की आईडीज़ अवेलेबल हैं और वो कौन-कौन सी हैं, ज़रा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपने किस किस की आईडी बनाई है और कौन-कौन सा लार्ज लैंग्वेज मॉडल अभी तक यूज़ किया हुआ है। हाँ जी, है कोई मर्द मुजाहिद जो बता सके? होपफुली आपको डिले के साथ आवाज़ पहुंचती है, बट इट्स फाइन। अच्छा, कुछ लोग कह रहे हैं कि हमें एसक्यूएल क्यों नहीं चाहिए। मैंने ये नहीं कहा कि एसक्यूएल नहीं चाहिए, मैंने ये बोला कि हमने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है एसक्यूएल, आप वहाँ से भी सीख सकते हैं। मैं आपको ट्रिक्स बताऊंगा कि एसक्यूएल की कौन-कौन सी चीज़ें आपको ज़्यादा ज़रूरी हैं, ठीक है। So don't worry about that. Okay, that's great, good to go.